एपिसोड 37 आस्तीन का साब एक दूसरे की आँखों में देखते हुए वरुन और डिम्पल दोनों की दिलों की धरकने बढ़ गई थी जैसे अगले ही पल ना जाने क्या हो जाए तबी सडक से जोर से हौन बजाती हुई एक कार तेजी से गुजरती है और उन दोनों को खोश आता है दोनों अचानक से अपनी नजरे एक दूसरे से हटाते हुए इधर उधर देखने लगते हैं और वरुन दोनों का ध्यान भटकाने के लिए एक बार फिर डिम्पल से पूछता है तुमने बताये नहीं तुमारी चुटियां कब से लग रही है और डिम्पल खुद को संभालती हुई कहती है अभी एक हफ़ते बाद एक्जाम शुरू होंगे हमारे जो दो हफ़ते चलेंगे और उसके बाद चुटियां पूरे एक महिने की पर अगर तुम ये कहीं गुमने जाने के लिए पूछ रहे हो तो मैं तुम्हें पहले ही बता दूँ ना मेरे पास घुमने जाने के पैसे हैं और ना ही टाइम क्योंकि चुटियों के बाद हमारा म्यूजिक फेस्टिवल है तो मुझे प्राक्टिस करनी है और पैसे भी कमाने है ताकि मैं अपनी फीज भर सकूँ अब क्या पता इस सेमेस्टर का रिजल क्या हो और स्कॉलर्शिप भी मिले या नहीं वैसे तुम बताओ तुम क्या सच में मुंबई के क्लब्स में अपनी छुटिया बिताने वाले हो डिम्पल के इस सवाल पर वरुन हसता हुआ कहता है वो बस एक मजाग था डिम्पल मैं तो काम ही करने वाला हूँ जादा तर और कभी टाइम मिला तो शिरीश और रिशी से ये कहते कहते वरुन रुख जाता है और फिर बात बदलता हुआ अपनी जेब टटोलता हुआ डिम्पल से कहता है वैसे मैंने तुम्हारे लिए हामिद लौरेंस का ओटोग्राफ लिया था और जब वरुन को याद आता है कि ओटोग्राफ वाला टिश्यू पेपर तो उसकी कल वाली जीन्स में ही रह गया है वो थोड़ा निराश होता हुआ कहता है जो कि मेरी दूसरी जीन्स में रह गया तो तुम अगली वार वो मुझसे याद से ले लेना लौरेंस का नाम सुनते ही डिम्पल एक्साइटेड हो गई और उसने आगे बढ़कर वरुन के हाथ पर अपना हाथ रखते हुए कहा सच तुम हामिद लौरेंस से मिले थे और फिर इसे वरुन का कोई मजाख समझते हुए कहती है नई तुम बस अगली बार मिलने का बहाना ढून रहे हो जिसकी तुमें जरूत है नहीं क्योंकि तुम तो जानते ही हो कि मैं तुमें कहा कहा मिल सकती हूँ अब जाओ, मुझे भी क्लास के लिए लेट हो रहा है ये कहकर डिम्पल कार का दर्वाजा खोल कर बहार निकल जाती है और वरुन एक टक अपनी उस हाथ को देखता रह जाता है जिस पर डिम्पल ने अभी अभी अपना हाथ रखा था तब ही डिम्पल कार के काच को खटखटाती हुई वरुन को होश में लाती है और उसे बाई कहकर वहां से जाती है डिम्पल के वहां से जाते ही वरुन के दिल में जैसे एक मीठा सा दर्थ उठता है और वो मुस्कुराता हुआ खुद से कहता है पक्का डिम्पल के लिए सब नॉमल होगा किसी का हाथ पकड़ने पर भला क्यों स्पेशल महसूस होगा उसे ये कहकर वरुन अपनी कार स्टार्ट करता है और अपने आफिस की तरफ बढ़ जाता है वही डिम्पल जिसे अपने अंदर अजीब सी सरसराहट महसूस हो रही थी वो एक पेड़ से टिक कर अपने दिल को थामे खड़ी वरुन की कार को जाते हुए देख रही थी और मन ही मन खुद से कह रही थी उसने भी तो मेरा हाथ पकड़ा था फिर मैंने उसके हाथ पर हाथ रख दिया तो इसमें कौन सी बड़ी बात है वैसे भी उसे तो लड़कियों के हाथ ठामने और छोड़ने की आदत होगी लेकिन मिस डिम्पल आप इन चकरों में नहीं पढ़ना ये कहकर डिम्पल मुस्कुराती हुई अपने कॉलेज की तरफ मुर जाती है एक तरफ जहां रोहन राय प्रकाश की लाइफ एक ब्लाक और वाइट फिल्म बनकर रह गई थी क्योंकि इस तरह चुप-चाप घर में एक अच्छा बेटा बनकर बैठे रहना रोहन का स्टाइल नहीं था उपर से छुटियों ने उसकी जिन्दगी और मुश्किल बना दी थी अब उसके पास घर से बाहर निकलने के लिए कॉलेज जाने का भी बहाना नहीं था इस वक्त रोहन अपने कमरे में लेटा टीवी पर कोई शो देख रहा था कि तभी एक सर्विन ने आकर उससे कहा साहब आपको बुला रहे हैं बाबा ये सुनते ही रोहन का मूट खराब हो जाता है और वो अपना हुलिया ठीक करता हुआ अपने पापा की स्टरी रूम में पहुशता है तो देखता है कि वो अपने आख पर पास का चश्मा चढ़ाए कोई फाइल पढ़ रहे हैं रोहन बिना उनके कुछ कहे उनके सामने वाली कुरसी पर बैठता हुआ कहता है आपने बुलाए पापा? रोहन को देखकर मिस्टर राय प्रकाश फाइल को एक तरफ रखते हुए कहते है ये वरुन सिंगानिया वही लड़का है ना जिससे तुम कॉलेज में परिशान करते थे जिससे तुमने तीस लाख रुपे लिये थे? वरुन का नाम सुनकर रोहन थोड़ा घबरा जाता है क्योंकि उसे समझ नहीं आता कि उसके पापा अच्चानक उसका जिक्र क्यों कर रहे है और थोड़ा हिचकिचाता हुआ कहता है मिस्टर राय प्रकाश अपने बेटे को अच्छी तरह जानते थे क्योंकि वो भी उस उम्र से होकर गुजर चुके थे इसलिए वो कहते हैं तुम किसे परिशान करते हो और किसे नहीं इससे मेरा कोई लेना देना नहीं है रोहन लेकिन अगर इससे मेरी इजज़त या मेरे बिजनिस में कोई प्रॉब्लम आती है तो तुम देखोगे मैं क्या कर सकता हूँ खैर मैंने तुम्हें ये बताने के लिए यहां बुलाया है कि अब तक तुम्हारे और वरुन के बीच में जो भी हुआ वो हो चुका अब मैं चाहता हूँ कि तुम उससे अपने रिष्टे सुधारो और उससे दोस्ती करो अपने पापा की ये बात सुनकर रोहन मन ही मन हस्ता हुआ खुद से कहता है एक बार सूरज पश्चिम से निकल सकता है पापा लेकिन मेरी और वरुन की दोस्ती इंपॉसिबल और मैं तो दोस्ती करने का नाटक करके चीजें और भी खराब कर चुका हूँ अब तो उसका मुझपर भरोसा करने का कोई चांस ही नहीं है रोहन अभी ये सोची रहा होता है कि उसके पापा आगे कहते है रोहन का चेहरा खिला देता है क्योंकि वरुन को जर से उखाड कर फेकने की खुशी उससे जादा किसी को नहीं हो सकती थी इसलिए उसने अपने पापा की बात पर सहमती जताते हुए कहा मैं समझ गया पापा मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा ये कहने के बाद रोहन वहां से जाने लगता है कि तभी उसके पापा पीछे से टोकते हुए कहते हैं बहुत जल्द हामिद लॉरेंस एक पार्टी रखने वाले हैं और मुझे पक्का यकीन है कि अगले लॉंच वाले दिन वरुन ने जोश जोश में आकर जो एनाउंस्मेंट की है उस सिलसले में बात करने के लिए वो उस पार्टी में जाने का मौका नहीं छोड़ेगा इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम वरुन से उस पार्टी में मिलो ताकि उसे हम पर शक न हो पार्टी का नाम सुनते ही रोहन के मन में लड़ू फूटने लगते हैं लेकिन अपने चेहरे पर एक गंभीर भाव लिये हुए वो अपने पापा से कहता है जैसा आप कहें बापा और वहां से चला जाता है अगर रोहन इस वक खुश था तो वरुन उससे दो दुगनाज जादा खुश था और इसकी वज़ा थी दिंपल इसी खुशी में मुस्कुराता और किसी गाने की धुन गुन गुनाता हुआ वो अपने सिंगानिया ग्रुप के इस शहर के बीचो बीच बने ऑफिस पहुच गया था अपनी जीन्स के जेब में दोनों हाथ डाले शर्ट के उपर के दो बटन खुले वो इस वक उस दस मंजल बिल्डिंग के ग्राउंड फ्लोर पर खड़ा लिफ्ट के आने का इंतजार कर रहा था इस वक्त बेफिक्र होकर किसी गाने की धुन गुन गुनाते हुए वरुन को देख कर कोई नहीं कह सकता था कि इस बिल्डिंग में जितने लोग काम कर रहे हैं वो उसके लिए कर रहे हैं आफिस के हिसाब से वरुन के कपड़े फॉर्मल नहीं थे लेकिन इन कपड़ों में भी वो इतना स्मार्ट लग रहा था कि अब लिफ्ट में उसके साथ खड़ी लड़कियां उसे देख कर आपस में बात करने से नहीं चुक रही थी वरुन ने युनिवरस्टी से निकलते समय ही मिनी को कॉल करके बता दिया था कि वो 10 मिनिट में आफिस पहुँच जाएगा इसलिए मिनी पहले से ही 8 फ्लोर जहां वरुन का आफिस था उसके लिफ्ट के सामने आकर खड़ी हो गई थी और क्योंकि CEO बनने के बाद वरुन पहली बार आफिस आ रहा था इसलिए मिनी के साथ अलग-अलग डिपार्टमेंट के हैड भी उसके स्वागत के लिए खड़े थे लिफ्ट जैसे ही 8 फ्लोर पर जाकर रुखती है और उसका दर्वाजा खुलता है वरुन अपने सामने हाथ में बुके लिए खड़े इतने सारे लोगों को देख कर घबरा जाता है और लिफ्ट में अपने साथ खड़े लोगों की तरफ देखने लगता है कि इनमे से किसके लिए ये हुजूम लगा है और फिर कुछ सेकंड बाढ़ जब लिफ्ट का दरवाजा वापस बंद होने लगता है तो बाहर भीड में से मिनी के आवास आती है और तब वरुन को समझ आता है कि ये सब उसके लिए है वरुन लिफ्ट के बाहर आता है और मिनी उसे डेनिम जीन्स के उपर एक कैजुल हलके गुलावी रंगी शर्ट पहने देखकर अपना माथा पीटती हुई मन ही मन खुद से कहती है ये बाहर से घूमता हुआ जिस हालत में था उसी हाल में आफिस आ गया वरुन को इस तरह ओफिस में देखकर सभी लोग हैरान रह जाते हैं और साथ ही उन्हें यकीन हो जाता है उन लोगों ने नियूज में जो पढ़ा और सुना था वो सच है वरुन सिंगानिया एक बच्चा है वरुन का स्वागत करने के बाद सब उसके पीछे पीछे चल कर मीटिंग रूम में पहुचते हैं वहाँ वरुन अपनी जगा पर बैट कर बाकी सब को भी बैटने का इशारा करता है और अपने सामने रखे लाप्टॉप की स्क्रीन की तरफ देखता हुआ कहता है तो पिछ प्राइन कर रहे हैं जो कि सही भी है क्योंकि अभी तो मैं खुद की गैरंटी नहीं दे सकता तो इस कंपनी के फ्यूचर की गैरंटी कैसे दूँ तो आप लोग प्लीज किसी को रोकने के लिए फोर्स मत कीजेगा उन्हें एक महीने के नोटिस पीरिट के लिए तो काम करने दीजे और अगर एक महीने मेरे साथ काम करने के बाद भी वो जाना चाहें तो उन्हें जाने दें और अगर वो रुखना चाहें तो इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है वरुन की ये सूजबूज मीटिंग में बैठे उससे उम्र दराज सभी लोगों को उसका वरुन सबको एक हद तक ये यकीन दिलाने में कामियाब हो जाता है कि वो यहां कोई बच्चों का खेल खेलने नहीं है बलकि अपना बिजनेस करने के लिए है मीटिंग खत्म होती है और वरुन अपने चेहरे पर एक मुसकान लिए अपने दाहिने तरफ मुड़कर कहता है और मिनी लैपटॉप की स्क्रीन से अपनी आखें हटाकर वरुन की तरफ बेखती हुई कहती है येस सर मीनी के मुझ से अपने लिए सर सुनकर वरुन को हसी आ जाती है लेकिन उस वक्त वो किसी तरह अपनी हसी को कंट्रोल करता हुआ कहता है कल मैंने जो तुमसे वर्किंग करने वाले को एक घंटे के हिसाब से सालरी भी जादा मिले और अगर possible हो तो इस policy को अगले महिने की बजाए इसी महिने से लागो करने की कोशिश करना मिनी इस बार yes sir कहने की जगा अपना sir हा में हिलाती है और वरुन वहाँ से जाने के लिए खड़ा हो जाता है जिसे देखकर मीटिंग रूम में मौजूद बाकी सभी लोग भी खड़े हो जाते है और वरुन have a good day कहकर वहाँ से निकल जाता है वरुन के वहाँ से जाते ही सब उसके बारे में आपस में बात करने लगते हैं तब ही मिनी का फोन बचता है और उसे वहाँ देखकर और सब अपनी आवाज नीची करते हुए रूम से निकल जाते हैं सब के जाने के बाद मिनी अपना फोन उठाती है और फोन की दूसी तरफ से एक अजनभी सी आवाज सुनकर दंग रह जाती है हलो मिनी डालिंग वो आदमी जिस तरह से ये तीन शब्ट कहता है मेरी समझ जाती है कि ये और कोई नहीं बल्कि हामिद लॉरेंस है और वो चिर कर अपने गुसे को अंदर दबाती हुई कहती है हाई हामिद मुझे कैसे कॉल किया लॉरेंस की जगा अपने लिए किसी के मुझ से हामिद सुनकर लॉरेंस को अजीब लगता है लेकिन मिनी ने ये जान बूच कर कहा था क्योंकि उसे अच्छी तरह पता था कि हामिद लॉरेंस को हामिद कहलाना बिलकुल पसंद नहीं था तब ही लॉरेंस ने अपने कॉल का मकसद बताते हुए मिनी से कहा मुझे आपके CEO मिस्टर सिंगानिया का परसनल नंबर चाहिए था मिनी जी वो तो मुझे मिला नहीं पर आपका नंबर मिल गया तो अगर आप मेरी कोई मदद कर दे तो महर्मानी होगी लॉरेंस की ये बात सुनकर मिनी अपनी आखे गोल घुमाती हुई एक गहरी सांस लेने के बाद बोलना शुरू करती है मिस्टर हामिद लॉरेंस मैं आपको ये बताना चाहूंगी की मुझे मेरे बॉस का पॉसनल नंबर किसी के साथ भी शेयर करने की अजाज़त नहीं है और रही बात पार्टी वाली जो आप दोनों के बीच बादशीत हुई थी तो अगर मेरे बॉस को वो बात आगे बढ़ानी होगी तो वो खुद आपको कॉल कर लेंगे इतना कहने के बाद मिनी फोन कार्ट देती है और बिना ये समझे कि लॉरेंस टे वरुन से नहीं बलकि उससे बात करने के लिए कॉल किया था जहां एक तरफ मिनी वरुन को बुरी संगत से बचाने में लगी थी वहीं दूसरी तरफ वरुन की ही ओफिस बिल्डिंग में एक आस्तीन का साप छुपा था जो उसके साथ उसकी मीटिंग में भी मौजूद था और इस वक्त बिल्डिंग के छट पर बने कैंटीन में एक कोने में खड़ा किसी से फोन पर कह रहा था हलो सर हाँ मैं उसके साथ मीटिंग में था और मैं कह रहा हूँ सर हमने जितना सोचा था ये काम उतना आसान नहीं होगा ये वरुन हमारी उम्मीद से कहीं ज़्यादा स्माठ है कौन है ये आदमी और क्या है इसके इरादे वरुन को लेकर जानने के लिए सुनिए लगबाय चांस का अगला अपिसोड सिर्फ पॉकेट एफेम पर